नमस्कार, मैं हूं रोहित खर्ना, आप देख रहे हैं Nation Speaks, वर्ल्लकप खतम हो गया, अगले वर्लकप का इंदजार शिरूर हो गया, आप तो कहेंगे अभी 4 साल बागी है, अभी जल्दी क्या है, व्ल्कुल सही कहा आपने, अभी 4 साल बागी है, लिकिन फिर भी आपको खबर दिखा ही दें एक एक करके आपको जानकरी देते हैं देखें वर्ल कप 2023 तो हो गया अब फाइनल तक पहुंचने के बाद टीम इंडिया यहां ट्रॉफी उठाने से बेशक चूप गई अब भारती क्रिकेट फैंस को वर्ल कप ट्रॉफी टीम इंडिया के हाथ में देख बानी दक्षिन अफ्रीका करेगा जिमवावे और नमीबिया इनके साथ रहेंगे मतलब तीन कंट्रीज मिलके जैसे आम तौर पे अभी तो सारे मैचिस इंडिया में होएं जैसे आम तौर पे पहले इंडिया में भीवा करता था कि इंडिया पाकिस्तान शिर्लंका बंगला देश मिलके आयोजन किया करते जब तो इंडिया में इतना इंफ्रस्ट्रक्चर है तो इसी तरीके से दक्षिन अफ्रीका जिमवावे और नमीबिया जो है वो मिलके इसकी मेजबानी करेंगे तीनों देश पूरे अरेंजमेंट्स करेंगे यह दूसरी बार होगा जब दक् दक्षिन अफ्रीका ने उनके साथ जिमवावे और कीन्या साथ में थी तीनों ने मिलके करवाया था उस वर्ल्ड कप में बड़ी हरानी की बात है दक्षिन अफ्रीका होम टीम थी जैसे इस बार भारत थी और लगता है होम टीम जो है वो सबसे आगे तक जाएगी उमीद भ होती है क्योंकि दर्शकों कापको उस तरह से सपोर्ट भी मिलता है लेकिन वहां दक्षिन अफ्रीका फिर अनलकी साबित होई और ग्रूप स्टेज में ही भार हो गई और जिमवावे की टीम भी उस वक्ट जो थी वो ग्रूप स्टेज में भार हो गई पर हैरानी की बात है कि Kenya की टीम जो एक बार पहले एक वर्ड कप में 96 में वेस्ट इंडिस को हरा के उलेट फेर कर चुकी थी वो सेमिफाइनल तक पहुंच गई बड़ा उस वक्त भी 2003 में बड़े उलेट फेर से हुए थे और सेमिफाइनल में पहुंच तो गई लेकिन वहां मुकाबला किस से हुआ हमारे ही टीम से हुआ भारती टीम से और भारत ने हरा दिया था Kenya को फाइनल में पहुंचे थे और वो तो फिर इतिहास है सबको पता ही है कि फाइनल में टीम इडिया पहुंची थी तब भी हम बहुत खुश थे क्योंची 1983 के बाद पहली बार ऐसा दूसरा मौका आया था जब टीम फाइनल में पहुंची थी पर वहां पे भी सामने अस्ट्रेलिया थी और उस दिन में किसमत उनकी ही अच्छी थी और वहां पे अस्ट्रेलिया ने भारत को हरा दिया था वो भी एक sad moment था हमारे लिए अब बात करते हैं कि qualification कैसे होगी कौन कोन आगे जाएगा मेजबान होने के नाते दक्षिन फ्रीका और जिंबावे के वर्ल्ड कप 2027 में खेलना था है ये दो नूट्री में मेजबान है तो definitely इनको तो खेल नहीं है लेकिन जो नावीबिया है उनके साथ ऐसा नहीं है उनको अपनी जगा अगले कुछ सालों में अपनी परदर्शन के आधार पर जो qualifiers मुकाबले विए रहा होते हैं उसके आधार पर पक्की करनी होगी नावीबिया के वर्ल्ड कप entry का formula वैसा ही रहेगा जैसे कि अन्ने टीमों के लिए रहने वाला है अब कहानी ये अगले वर्ल कप में 14 टीमें हिस्से लेगी पहले तो ये समझ लीजी टीमें ही जादा होगी 14 टीमें हिस्सा लेगी इन में से 2 टीमें जो हैं वो पहले सितह हैं जो हमने आपको बता दी है, सौथ अफरिक और जिंबावे, इसके बाद, वर्ल्ड कप से पहले तक, एक समय सीमा तक, वन डे रैंकिंग देखी जाती है, और जैसे आज कल भारत टॉप पे चल रही है, अब पता नहीं, अस्ट्रेलिया हो गई हो, क्योंकि लेटेस जारी तो न इलावा, बकि 4 टीम權 में जो कालिफार्स मकाबले होते हैं, जिसमें इस बार अफगानिस्तान और यह सब आये थे सफरते हैं करके, वह वहाँ पर होंगे कौलिफार्स मकाबले और उन सभी कौलिफार्स मकाबलों में जो टॉप 4 रहेंगे, वह 4 टीमे आ जाएंगे, तो 1044, चौदा चौदा टीम होने वारी है और फॉर्मेट क्या रहेगा कि ऐसे ही सब के सब मैच चीज होंगे एक ही जगा सब को रख दिया जाएगा और सब सब के साथ खेलेंगे नहीं ऐसा इस बर नहीं है दोज़र सताइस में क्योंकि टीमें जादा है इसलिए साथ साथ टीमों के दो ग्रूप बना दिया जाएंगे जैसे पहले भी बहुत बार हो चुक है ग्रूप और ग्रूप भी यहां राउंड रॉबिन स्टेज के बाद मतलब जैसे ग्रूप ए की सभी टीमें एक दूसरे से खेलेंगे ग्रूप बी की सभी टीमें एक दूसरे से खेलेंगी जो ग्रूप ए में तीन है वो ले लो आप ग्रूप में जो तीन आई है वो ले लो आप वो अगले स्टेज में चले के यानि कि दूसरे राउंड में पहुंच जाएंगे छे टीमें होगी यहां पर अब एक ग्रूप की टीम दूसरे ग्रूप की सभी टीमों से एक-एक मैच खेलेगी मालने जी एक ग्रूप में एक टीम है भारत और दूसरे ग्रूप में अन्य तीन टीम है वो सब के साथ खेलेगी ऐसे दूसरे ग्रूप की वो जो टीम है वो भारत वाले ग्रूप की सभी के साथ खेलेगी तो ये मैच इस हो गए इस तरह से इस राउंड रोबिन में तीन-तीन मैच कुल खेले जाएंगे हर टीम तीन मैच खेलेगी और उसके बाद फिर आप ये देखेंगे कि किस तरीके से रैंकिंग रहती है इस स्टेज में दो टीमें एलि सैंड फाइनल मकाबला हो जाएगा ठीक है अब दो टीमें लिमिनेट हो गई चार बची चारों के बीच सैंफाइनल हो गया फिर तो फॉर्मिट वही आगे कैरी फॉर्मिट हो जाएगा जो सैंफाइनल में जीतेगा वो फाइनल में जाएगा अब अभी से भविश्यवानी कर दे कौन जाएगा ये तो छीक नहीं है लेकिन हमें ऐसा लगता है कि चार साल का बहुत बड़ा प अब ये जो आप नए खिलाडी देखेंगे ना टी ट्विंटी के मैच शुरूर है तेईस तारीक से ऐस्ट्रेलिया के खिलाब वो चेहरे जो अच्छा परफॉर्म करेंगे ये शश्वी हैं रिंकू हैं और बहुत सारे जो प्लियर्स हैं पराग हैं उनको आप आगे देख पाएंगे वर्ल्ड कप 2027 में इसलिए ज़्यादा डिसपॉइंटमेंट थी इस बार क्योंकि कुछ चेहरे ऐसे थे जो आखरी वर्ल्ड कप के तौर पे इस वर्ल्ड कप को देखरें खेल रहे थी खिलाडी के तौर पे अब वो चलिए देश तो देश है देश के पास वर् दन्यवाद आप चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेर करें लाइक करें और आप भी कमेंट करके जरूर बताएगे आपको क्या लगता है अब इससे कोई भविश्यवानी है साउस अफ्रीका के लिए तो कर दीगी कमेंट में देखते हैं बहुत शुक्रिया